नमस्कार दर्शकों, कहते हैं जिसने jyotish shashtra को पढ़ लिया, जिसने jyotish shashtra को समझ लिया, वो अपने जीवन में सफल हो गया। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको सितंबर मासिक राशिफल के बारे में बताएंगे और ये भी बताएंगे कि 5 राशियों के लिए बेहद खास रहने वाला ये महीना। जी हाँ दोस्तों, धन, कारोबार, करियर में आपकी तरक्की होने वाली है। जानिए ये महीना किन राशियों के लिए खुशखबरी लेकर आएगा और किन राशि वालों को थोड़ा और इंतज़ार करना होगा। जी हाँ दोस्तों, सितंबर का महीना शुरू हो चुका है। ये महीना कई राशि वालों के लिए बेहद शुभ रहने वाला है, जबकि कुछ राशियों को बड़ा संघर्ष करना पड़ सकता है। जानिए ये महीना किन राशियों के लिए खुशखबरी लेकर आएगा और किन राशि वालों को थोड़ा और इंतज़ार करना होगा। तो सबसे पहले हम आपको मेष राशि के जातकों के बारे में बताते हैं। जी हाँ दोस्तों, मेष राशि में धन लाभ के लिए ये महीना सबसे अच्छा माना जा रहा है। आर्थिक स्थिति भी पहले से मजबूत होने वाली है। धन निवेश के लिए भी समय आपके पक्ष में रहेगा। पैसा कमाने के लिए ये अवधि आपके लिए श्रेष्ठ रहेगी। आर्थिक स्थिति को सुदृढ़ करने के लिए आप कड़े प्रयास करेंगे। विदेशी स्रोतों से जिन जातकों का बिजनेस जुड़ा हुआ है उन्हें अच्छा मुनाफा हाथ लग सकता है। अब बात कर लेते हैं वृष राशि की। जी हाँ दोस्तों, माह की शानदार शुरुआत आपका मनोबल बढ़ा देगी। किसी अनुभवी व्यक्ति की सलाह आपको मोटा लाभ दिला सकती है। बस यही सही जगह निवेश करें। पेट, आंत, लीवर, जोड़, किडनी व घुटनों के दर्द आदि रोगों के प्रति आपको सचेत रहना होगा। पैसे के लेन देन से जुड़े मामलों में लापरवाही न बरतें। अब बात कर लेते हैं मिथुन राशि की। धन हानि होने के कारण कोई नज़दीकी व्यक्ति आपको धोखा दे सकता है। किसी पर भी आंख मूंद कर भरोसा मत कीजिएगा। पिता से संबंधों को लेकर एक समय ज़्यादा अच्छा प्रतीत नहीं हो रहा। नींद न आने की शिकायत कुछ लोगों को हो सकती है, इसलिए काम के साथ साथ सेहत के लिए भी समय निकालना आपके लिए ज़रूरी होगा। जो लोग दीर्घकालीन रोग से पीड़ित हैं उन्हें अपना खास ख्याल रखना होगा। मेडिकल, माइनिंग, खनिज क्षेत्र व प्रिंटिंग प्रेस से जुड़ा काम करने वाले व्यवसायों को अच्छा मुनाफा मिलने की संभावना हो रही है। अब बात कर लेते हैं कर्क राशि की। जी हाँ दोस्तों, धन लाभ के लिए आपके शेयर बाजार और सट्टे लॉटरी में सावधानीपूर्वक किया गया निवेश आपके लिए लाभदायक सिद्ध हो सकता है। पिता से इस अवधि में आपको थोड़ी कमी बनेगी। दान पुण्य में आपकी रुचि जाग सकती है। इस महीने सिर दर्द की समस्या परेशान कर सकती है आपको। चर्म रोग के प्रति आप इस अवधि में आपको सावधानी बरतनी होगी। उबले हुए नीम के पत्ते के पानी से नहाना आपके लिए उत्तम रहेगा। जिन लोगों को दिल से जुड़े रोग हैं उन्हें अपनी सेहत पर विशेष ध्यान देना पड़ेगा। आप जितना परिश्रम करेंगे उतना धन सरलता से कमा सकेंगे। आमदनी को बढ़ाने के लिए आप अलग अलग तरीके आजमा सकते हैं। अब बात कर लेते हैं सिंह राशि की। जी हाँ दोस्तों, इस महीने सितारे आपके साथ हैं। धन लाभ के लिए नए स्रोत भी आपको मिलेंगे। घरेलू जीवन के लिए समय मिला जुला रहने वाला है। इस अवधि में आपका खर्चा अधिक रहेगा। ऋण लेने की संभावना भी बन रही है। सेहत को लेकर यह समय थोड़ा सचेत रहने का है। इस अवधि में अधिक क्रोध करने से आपको बचना चाहिए। अपने निर्णय स्वयं लेने के चलते आप पर दबाव थोड़ा अधिक रहेगा, जिससे मन में बेचैनी उत्पन्न होगी। इसलिए स्वयं को शांत रखने की कोशिश करें। अब बात कर लेते हैं कन्या राशि की। इस महीने आय के नए स्रोत आपको लाभ दिलवा सकते हैं। बस पैसे के लेन देन में मई थोड़ी सतर्कता बरतें। घरेलू जीवन के लिए महीना उमंग भरा हो सकता है। आप कोई बड़ा घर खरीद सकते हैं। नया वाहन खरीदने के लिए भी यह समय काफ़ी उत्तम रहेगा। दोस्तों और भाई बहनों के साथ आपके संबंध पहले से अधिक गाढ़े होंगे। महीने में कुछ लोगों को हड्डियों में दर्द, पित्त व दाएं कंधे में स्नायु संबंधी समस्या आदि से जूझना पड़ सकता है। यदि आप कार्य के साथ आराम को भी महत्व देते हैं तो ज़्यादा परेशानी नहीं आएगी। इस समय आप अपना मनोभाव तरोताज़ा रखने के लिए सैर सपाटे पर जा सकते हैं। अब बात कर लेते हैं तुला राशि की। धन हानि के योग बन रहे हैं। शेयर बाजार में घाटा लग सकता है। प्रॉपर्टी में भी निवेश करने से पहले अच्छे से विचार कर लें। परिवार में किसी सदस्य की सेहत खराब रहने की आशंका है। आप अपना निवास स्थान बदल सकते हैं अथवा कार्यक्षेत्र के चलते घर से दूर रह सकते हैं। इस महीने आमोद प्रमोद और मनोरंजन में आप रुचि लेंगे और मानसिक राहत व हवा बदल के लिए टूर पर जाना भी संभव है। आप शारीरिक फिटनेस के लिए व्यायाम, योग, ध्यान को ज़्यादा महत्व देंगे। कामकाज के दौरान वाहन चलाने में जल्दबाजी करने से आपको परहेज करना होगा। अब बात कर लेते हैं वृश्चिक राशि की। निवेश किए हुए पैसे से आपको लाभ मिल सकता है। आभूषण खरीदने का भी आपका मन बन सकता है। इस महीने घरेलू तौर पर यह समय आपके लिए शुभ संकेत कर रहा है। इस महीने आप में गूढ़ विद्या और जीवन के रहस्यों को जानने की जिज्ञासा पैदा होगी। जी हाँ दोस्तों, इस महीने आपकी लव लाइफ बेहद मज़ेदार रहेगी। अकेलापन खत्म हो सकता है और रिश्तों में मजबूती आएगी। इस महीने आप खूब अच्छा कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अब बात कर लेते हैं धनु राशि की। इस महीने खर्चा अधिक और आय कम होगी, लेकिन माह के अंत तक रुका हुआ पैसा वापस मिल सकता है। कसरत, योग व ध्यान को अपने जीवन में अपनाने से आपकी शारीरिक समस्याएं दूर होंगी। नौकरी पेशा लोगों को इस समय सतर्क रहने की ज़रूरत है। अब बात कर लेते हैं मकर राशि की। ये महीना नॉर्मल रहेगा। परिवार में भी सब सामान्य होगा। संयम बनाए रखें। किसी दोस्त की सलाह आपको इस समय लाभ पहुंचा सकती है। इस महीने अपनी ज़िंदगी के कुछ खास पलों रिश्तों को दें। दोस्तों और परिजनों को अपने साथ की ज़रूरत है, आपके साथ की ज़रूरत है। आप खुश मिजाज रहेंगे। सेहत भी आपकी दुरुस्त रहेगी। व्यापार में नई संभावनाएं तलाशी जा सकती हैं। भाग्य आपके साथ है। अब बात कर लेते हैं कुंभ राशि की। माह के प्रारंभ में कुंभ राशि में धन लाभ के योग बन रहे हैं। निवेश से भी अच्छा फायदा होगा। नए प्रवेश का भी मन बना सकते हैं। अब बात कर लेते हैं मीन राशि की। आपको शेयर बाजार से मीन राशि में धन लाभ मिल सकता है।
विदेश से भी मीन राशि में धन लाभ के योग बन रहे हैं। नई खरीदारी की संभावनाएं प्रबल होंगी। प्रेम जीवन बेहतर रहेगा। अगर आपके मन में किसी के प्रति आकर्षण का भाव है तो अपने दिल की बात कहने से ना चूकें, क्योंकि विपरीत लिंग का भी आपके प्रति आकर्षण भाव हो सकता है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी वीडियो, कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। NEXT9SPIRITUAL से रजत की रिपोर्ट।